दोस्तों, Salman Khan की नई मूवी Tiger 3 जल्द ही लॉन्च होने वाली है। कहा तो यह भी जा रहा है कि मूवी की शूटिंग लगभग 90% खत्म हो चुकी है। दोस्तों, फिल्मों में कई एक्टर छोटे समय के लिए आते हैं, यानी कि कम समय के लिए आते हैं, लेकिन मूवी पर अपना इम्पैक्ट कुछ ज़्यादा ही छोड़कर चले जाते हैं। ऐसे ही एक्टर्स को कास्ट करने के लिए फिल्मों में रखा जाता है Casting Director. और आपको बता देते दोस्तों, इस मूवी में Casting Director है मुकेश छाबड़ा। इन्होंने अभी तक काफ़ी बड़ी-बड़ी फिल्मों में कास्टिंग किया है और उनके द्वारा कास्ट किए गए एक्टर्स को भी बहुत ज़्यादा अप्रिसिएशन भी मिल चुका है। तो दोस्तों, देखना दिलचस्प होगा कि Tiger 3 Movie में आखिर मुकेश छाबड़ा किसको अपने की रोल में लाते हैं। साल 2022 में हमें काफ़ी सारी एक्शन मूवीज देखने को मिली, लेकिन दोस्तों हम तो एक्साइटेड है Tiger 3 सबसे बड़ी एक्शन सुपरस्टार मूवी के लिए, क्योंकि दोस्तों 2023 में Tiger 3 और पठान यानी कि शाहरुख खान की नई मूवी लॉन्च होने वाली है। तो दोस्तों Tiger 3 तो पहले लॉन्च हो जाएगी, उसके बाद होगी पठान। दोस्तों आपका क्या कहना है कि पठान मूवी ज़्यादा नंबर कमा पाएगी या फिर Tiger 3, हमें ज़रूर बताएं।